नमस्कार, स्वागत है फिर से आप सबों का Digital Dream FX में एक बार फिर से। और आज हम लेके आए हैं Camera Animation से रिलेटेड कुछ टॉपिक्स। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि Camera Animation का अलग-अलग तरीका होता है, अलग-अलग कॉन्सेप्ट होता है, क्योंकि आप जब तक Camera को अच्छे से ट्रीटमेंट नहीं दोगे तो आपका Camera एक सीन के अंदर फील नहीं आती है। तो Camera भी एक एनिमेशन का एक खास टेक्निक होता है, इस जो भी हम मूवी वगैरह बनाते हैं इसके अंदर बहुत अलग-अलग तरीका मैं बताऊंगा Camera हैंडल करने के लिए। जैसे सस्पेंस काइंड ऑफ कोई एलिमेंट्स आप बना रहे हो तो वहाँ पे Camera का ट्रीटमेंट कैसे होता है, then आप Path के अकॉर्डिंग आप Camera बना सकते हो, इसमें रिग कर सकते हो, then animate कर सकते हो अपने तरीके से। तो सबसे इम्पोर्टेंट होता है कि कैमरे का टाइमिंग, जो आपका स्क्रिप्ट होती है और जो पूरे सीन का जो लेके shorts का shorts का जो ड्यूरेशन होता है, ड्यूरेशन के हिसाब से आप कैमरे को ट्रीटमेंट देते हो तो आप एक अलग फील आएगी आपको, बहुत ही सिनेमेटिक्स फील आएगी उसके अंदर, सीन के अंदर जो भी आप डेवलप करते हो। तो चलिए आज मैं Blender का बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन जो अभी थ्री मार्केट में लॉन्च हो चुके हैं और इसमें बहुत अच्छा भी मुझे कंफर्ट लग रहा है काम करने में, और फ्यूचर में अभी देखना है कि इसमें और भी कुछ नया चीज़ें हैं जो भी हम देखेंगे और क्या-क्या इसमें हमें एडवांटेज मिलता है। तो चलिए मैं कैमरे एनिमेशन से शुरू करता हूँ। ऐसा नहीं कि आप थ्री वर्जन पे ही आप इसको आप यूज़ कर सकते हो, आप कोई भी इससे प्रीवियस वर्जन पे भी एक कॉन्सेप्ट को समझ सकते हो, because of कि ये कॉमन कॉन्सेप्ट मैं बताने जा रहा हूँ Camera Animation के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। और ये फर्स्ट टाइम मैं पहला वीडियो मैं दे रहा हूँ इस थ्री वर्जन के ऊपर। सबसे पहले मैं एक आपका सीन ओपन है, यहाँ पे सबसे फर्स्ट मैं एक सीन को ओपन करूँगा जो ऑलरेडी हमने बनाया हुआ है, सेट किया है इसके अकॉर्डिंग जो मैं दिखाना चाहता हूँ। मैं काफ़ी इसमें लाइटिंग और इसके बारे में नहीं बात करूँगा, सिर्फ मैं आपको Camera Animation बता रहा हूँ कि Camera ट्रीटमेंट कैसे करोगे अलग-अलग तरीके से। दो तीन तरीका होता है, और प्लस शेकी Camera कैसे बनाओगे, जैसे हॉरर में आप देखते हो जो भी स्टफ्स होता है हॉरर का, उसमें हम देखते हैं Camera का ट्रीटमेंट से ही एक अलग सा एक फीलिंग होती है। सम समथिंग लाइक आप मान लो कुछ ऐसा सस्पेंस मूवी में के साथ भी हम लोग काम करते हैं इससे। तो चलिए एक सीन को मैं ओपन करूंगा। सबसे पहले हमारा जो रिसेंट हमने एक सीन को सेट करके रखा है, तो ये हमारा एक शॉट है, एक लॉन्ग शॉट है, जो मैं आपको दिखाऊंगा कि वर्ड आई व्यू से लेकर के आप नॉर्मल एक Camera को अलग-अलग ट्रीटमेंट कैसे दोगे। तो जैसे मैं सबसे पहला आपको बताता हूँ इसके ऊपर कि विदाउट Path का अगर हम यूज़ करना चाहते हैं, हम चाहते हैं कि ये जो कैरेक्टर है इस कैरेक्टर के फेस के ऊपर हमें कैमरे को फोकस करना है, और Camera अभी मान लो कि वर्ड आई व्यू में है आपका Camera, और इस कैमरे को आप मूवमेंट करके आपको दिखाना है कि ये कैरेक्टर के फेस के ऊपर जाएगा। सपोज कि आपका एक स्टोरी हो सकता है ये कुछ भी। तो पहले हम दो चीज़ें करेंगे। पहले तो शिफ्ट राइट क्लिक करके आप देखो जहाँ कर्सर है वहीं पे आपका जनरेट होगा, क्योंकि सीन में आपको पता नहीं चलेगा कि Camera कहाँ पे जनरेट होता है डिफ़ॉल्ट। तो कर्सर के ऊपर हम जनरेट करते हैं, ग्रिड मान लेगा इसको। शिफ्ट ए प्रेस करो, सबसे पहले आप एक Camera लो, नंबर वन जो पहला मैं टेक्निक बता रहा हूँ। जैसे हमने Camera ले लिया और जी प्रेस करके देखते हैं जेड एक्सिस पे कि Camera हमारा एक आ चुके हैं यहाँ पे।
तो जो भी हमारा जो Camera होता है, एक्टिव Camera होता है, जिसका आप देखोगे कि मैंने प्रीवियस कोई एक वीडियो में भी मैंने बताया है कि एक्टिव Camera में ये सॉलिड ट्रायंगल्स दिखेगा। अगर आपने दो Camera लिया अलग अलग तो एक सॉलिड दिखेगा, एक वायर में दिखेगा। इसके बारे में प्रीवियस कोई वीडियो होगा, इससे अर्लियर वीडियो में मैंने बताया था, लेकिन चलो कोई बात नहीं। यहाँ पे हम लोग एक Camera लेते हैं, देन फिर से एक आप एक क्रिएट करो कि अगर ये इसे फोकस करना है हमें, तो यहाँ पे शिफ्ट राइट क्लिक करके हम कर्सर को रख लेते हैं द, द, यहाँ पे ओके। और एक काम मैं करता हूँ, आपको इसे ऑन कर लो ताकि आपका शॉर्टकट की का हेल्प मिलता रहे, है ना। तो शिफ्ट ए प्रेस करेंगे, यहाँ पे एक हम लेंगे एम्प्टी, कोई भी ले लो, अगर आपको बॉक्स जो विजुअल देखना चाहते हो जैसा वैसा आप किसी को ले लो, सेम है सब। तो मैं यहाँ पे एक क्यूब लेता हूँ और इस क्यूब को अलाइन कर देंगे लगभग जी प्रेस करके जेड एक्सिस पे। मान लो कि इसको हेड के ऊपर हमें लोकेट करना है इसको, कि हेड को टारगेट करके चलेगा, फेस एक्सप्रेस मतलब नॉट एक्सप्रेशन, मतलब ये फेस को ही टारगेट करेगा Camera. तो जी प्रेस करके आप चले जाओ वाई एक्सिस पे, थोड़ा सा आगे ले लो, मतलब ये आपको रेंडरेबल नहीं होता है, बट आप सिर्फ इसको आप जैसे कंट्रोल करोगे इसके बिहाफ पे आपका कंट्रोल होगा। देन Camera को मैं टारगेट करता हूँ, Camera सेलेक्टेड, Camera को मैं चाइल्ड बनाऊंगा और ये जो हमारा टारगेट है एम्प्टी है ना, इसको शिफ्ट सेलेक्ट करेंगे, मतलब first camera then shift select, आप इसका टारगेट जो एम्प्टी लिए हो उसको, देन कंट्रोल पी प्रेस करोगे और इसको ऑब्जेक्ट कर दो। इससे क्या होगा कि ये लिंक हो गया Camera इसके साथ। अगर जी प्रेस करके कहीं भी जाओ Camera हमेशा उसके साथ लिंक रहेगा, Camera को हमेशा अपने फोकस में रखेगा। तो ऐसे कैमरे को फोकस में करने के लिए जस्ट Camera सेलेक्टेड, आप जीरो प्रेस करते हो तो आप कैमरे मोड में चले जाते हो। देन आप एन प्रेस करके आप इसका व्यू में जाओ और इस कैमरे को लॉक करो जो ऑलरेडी लॉक्ड है, है ना। अब इसके हिसाब से आप कैमरे को आप सेटिंग करो कि आप देखोगे यहाँ से हम Camera को हम करना चाहते हैं, सपोज एक एक तरीका मैं ये बता रहा हूँ, यहाँ से आपका Camera व्यू करके उसको जस्ट वर्ड आई व्यू से होते हुए नीचे आपको जूम करेगा उसके फेस के ऊपर। तो चलो नंबर वन, इसको आप पहले कैमरे को ऑन रखो और जो हमने एम्प्टी लिया है मैं एम्प्टी को सेलेक्ट करता हूँ, जस्ट सेलेक्टेड एम्प्टी। तो एम्प्टी के अंदर आप देखोगे कि मेन है हमारा और Camera इसके इनसाइड चला जाता है बिकॉज ऑफ इसके साथ हमने रिले, रिलेट कर दिया। तो जस्ट हम एम्प्टी ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करेंगे, इससे की फ्रेम को डिलीट करना है, डिलीट की फ्रेम करो, आपका एम्प्टी डिलीट हो गया था, वो नहीं होना चाहिए था। तो अभी हम एम्प्टी को करेंगे, कैमरे को नहीं, हमारा एम्प्टी को एनिमेट करना है और उसके अकॉर्डिंगली Camera होगा। ये कैसे होता है मैं बताऊंगा आपको। तो आपको यहाँ से इसको कंट्रोल करना बहुत ही मुश्किल हो जाएगी। तो आप चाहते हो कि पहले ये Camera कैसा होगा, यहाँ से अगर मैं आई प्रेस करके ऑन रखता हूँ, देन यहाँ आई प्रेस करता हूँ, देन इसको लोकेशन, रोटेशन एंड स्केल तीनों को एक साथ मैं एक इनिशियल की फ्रेम लगा दिया और हम चले जाते हैं 250 फ्रेम पे मान लो दिखाना है। अब 250 फ्रेम पे जाने के बाद पहले तो आप इसको रोटेशन करो, तो कौन सा एक्सिस पे रोटेट होगा, जैसे आर और एक्स एक्सिस पे मैं रोटेट करता हूँ इसको, ये पहले इस एंगल पे आएगा और थोड़ा सा R and Y Y axis पे थोड़ा सा आप इसको स्ट्रेट कर लो सीधा, ऐसे भी कर सकते हो। और फिर आप इसे जूम आगे की तरफ जूम भी होना इसे, है ना। तो Camera आपका सामने में आ गया, घूम के जैसे भी इधर आ गया, इधर आपके फ्रंट पे। देन आप इसको स्क्रॉल करके आप जाओ, है ना, इसको थोड़ा सा स्क्रॉल करो और जस्ट आप आर प्रेस करो। अभी मैं इधर कुछ नहीं क्लिक कर रहा हूँ और आर प्रेस करके फिर से थोड़ा सा एक्स एक्सिस पे थोड़ा सा रोटेट करो कि ये आपका Camera को इस एंगल पे ले जाना है। फिर R then Y axis press करके, आई होप कि आपको थोड़ा सा ये डिफिकल्टी लगेगा इस एनिमेशन को करने के लिए, और थोड़ा सा आप यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हो लिटिल बिट, आप इस एंगल पे भी इसको एडजस्ट कर सकते हो कि आप इस एंगल पे इसको देखना चाहते हो। तो ये Camera आपका इस तरीके का एनिमेशन एक होता है डायरेक्टली। तो इसमें मुझे लगता है कि ये काम को करने के लिए बहुत ही दिक्कत होती है। तो हमें क्या करना है, बहुत इजी तरीका मैं बताने जा रहा हूँ आपको कि यह ऐसा भी नहीं करो, आप कैमरे के बाहर निकल के देखो तो आप देखो ये Camera एक सर्टेन Path पे आपका एनिमेशन हो चुका है। आप इसको चला के देखो तो आपका Camera ऐसे एनिमेशन हुआ है, लेकिन एक एक जो एक सर्कुलर जो आना चाहिए, एक जैसे ट्रॉली के जैसा आपका इसका आर्क रूप में आपका Camera चलेगा तो ज़्यादा इसका एक्यूरेट फीलिंग आती है, Camera का एक खास फीलिंग आएगी आपको। तो इसे करने के लिए हम क्या करते हैं, पहले दोनों की फ्रेम को डिलीट कर देते हैं। अभी फिर से हम पहला फ्रेम पे हम चले जाएंगे जहाँ पे हमारा Camera था फर्स्ट, वो जहाँ था। देन यहाँ पे जाके हम इसको करते हैं right click, then delete key frames. तो फिर से की फ्रेम डिलीट हो गया, नो एनिमेशन, अभी कोई एनिमेशन नहीं, बस Camera का एनिमेशन थोड़ा सा हुआ। तो Camera को भी आप, क्योंकि ऑटो की ऑन था, इसे भी आप ऑफ कर दो, इसकी ज़रूरत नहीं है। इसे भी सेलेक्ट करो, राइट क्लिक करो, देन डिलीट। अब हम एक काम करते हैं कि हमारे पास हम चले जाते हैं यहाँ पे डायरेक्ट कैमरे को हमने पहले से अलाइन कर लिया कि Camera को कैसे यहाँ पे फेस पे दिखना चाहिए उसके अकॉर्डिंगली। और अगर आप इसको यहाँ से यहाँ पे करो, आप मान लो कि आपका सेलेक्टेड है, ये एम्प्टी को सेलेक्ट करो यहाँ से, तो आपका एम्प्टी सेलेक्टेड है, इसको जूम कर लो। अगर आप इसको पहले रोटेट करते हो और इसको ग्लोबल एक्सिस में अगर हम ले जाएंगे तो ऐसे रख सकते हैं, या आप इसको डबल आर प्रेस करोगे तो आपको लोकल रोटेशन पे चला जाता है। और Camera को बिल्कुल नीचे लाना है तो आप इसको यहीं पे रहने दो। और यहाँ पे मैं दिखा नहीं रहा हूँ आपको, लेकिन आप समझ लो कि सेलेक्टेड है आपका, जो आपका ये एम्प्टी पार्ट था वो सेलेक्टेड है। तो दिस सेलेक्टेड फर्स्ट, आप इस इधर से हम कैमरे को देखेंगे, है ना, इस एंगल से, और हम करेंगे R R double double R press करके आप कैमरे को जस्ट नीचे लेके आओ इस तरीके से।
जस्ट ओके। और फिर आप इस कैमरे को क्या करो, फिर से एस से स्केल होता है, देन एस सेलेक्ट करके इसको स्केल करो, Camera एकदम बिल्कुल आपका कैरेक्टर की तरफ आने की कोशिश करेगा। मतलब कितना आता है आप, आपको इतना लेके आ गया, कैमरे को एकदम बिल्कुल सामने लेके आ गया यहाँ पे। अगर आपको और लगता है कि स्केल करके या आप यहाँ से, तो अभी यहाँ से हमें क्या करना है, अभी मैं अंडू करता हूँ। इसी चीज़ को क्या करना है कि पहला फ्रेम पे ये इसे पकड़ते हैं एम्प्टी को, देन इसको ड्रैग करके ले जाते हैं 250 पे, या आप मान लो कि आप 130 पे दो बार करके ले सकते हो ऐसे। और फिर से आप आ जाओ पहला फ्रेम पे, सॉरी पहला फ्रेम पे हमारा जो था इसका रोटेशन आ गया, इसको आप ज़ीरो कर दो, है ना, पहले फ्रेम पे चला जाएगा। अब यहाँ से हम फिर से सेम एम्प्टी सेलेक्टेड, देन चले जाएंगे। पहले आप कितना भी फ्रेम पे पहले कर लो, उसके बाद में ये एक डिफ़िकल्ट तरीका लगता है मुझे, तो आप ऐसे भी कर सकते हो, टर्न अराउंड वगैरह आप आराम से बना सकते हो इसको। तो यहाँ पे आप करो, कैमरे को रोटेशन के लिए आर आर प्रेस करते हैं और हम नीचे लाते हैं, जस्ट इसके साथ Camera सामने आता है यहाँ पे, ओके। अब ये चीज़ हम देख कैसे सकते हैं, अगर हमने एक यहाँ पे इस व्यू को एक Camera व्यू बना लिया, यहाँ पे जाके अगर मैं प्रेस करता हूँ जीरो, तो आप देखोगे कि कैमरे व्यू में आप आ गए हैं। और थोड़ा सा जब हमने रोटेशन किया था पहला फ्रेम से, तो यहाँ पे जो हुआ है सिस्टम, ये यहाँ पे आया और जस्ट इस फ्रेम पे हम जाएंगे, यहाँ से जंप करेंगे जो लास्ट फ्रेम है, और स्टिल सेलेक्टेड एम्प्टी, या एम्प्टी को मैं कर रहा हूँ animation, then R R press करके हम लोग देखेंगे कि इसको कैसे घुमा करके इसको एग्जैक्टली हमें सेट करना पड़ेगा। तो आप ऐसे जाओ, फिर आर प्रेस करो और इस एंगल पे इसको वन टाइम आर प्रेस करो कि कैमरे को बिल्कुल स्ट्रेट कर दो, ओके। ऐसे हॉरिजॉन्टल स्ट्रेट करते हैं तो आप देखोगे पहला जो एनिमेशन हुआ कि Camera फर्स्ट ऊपर से नीचे होकर के आया यहाँ, और यहाँ से यह Camera 20, मान लो ट्वेंटी टू हंड्रेड फिफ्टी है, और यहाँ पे कैमरे को हम यहीं पे रहेंगे सेम सेलेक्टेड एम्प्टी को, देन एस प्रेस करेंगे और इसको स्केल करेंगे, है ना। इसको थोड़ा सा स्केल करके जैसे आप धीरे धीरे स्केल करके जाओ यहाँ पे, तो आप कैमरे को देखोगे कि इसके चेहरे पे मतलब करेक्टर का लगभग हम करीब चले जाते हैं, जस्ट दिस टाइप। अब यहाँ पे जो एनिमेशन हुआ आप देखोगे कि ये इस टाइप का आपका एक शॉट बना। अगर इसे बड़े स्क्रीन में एक बार आप देख लो, इसको चेक करने के लिए एन प्रेस करके इसको हटा के और आप थोड़ा सा जूम कर लो, देन आप पहला फ्रेम पे जाके इसको प्ले करके देखो। तो Camera का एक एनिमेशन होता है कि आप इस एंगल से करोगे। मैं कुछ लाइटिंग वगैरह पे मैंने ध्यान नहीं दिया है, बस कैमरे को एनिमेट करने की कोशिश किए हैं। लेकिन ये तरीका हुआ इसको पेरेंटिंग करके कि एक मोमेंट आपको वर्ड आई व्यू से लेकर के, है ना, वर्ड आई व्यू से लेकर के कैसे हम इसको कैमरे को जूम किया फेस के ऊपर, नंबर वन। दूसरा, अगर आप इसको पाथ के ऊपर एनिमेशन करोगे, एक नंबर हुआ, मैं इसको फिलहाल डिलीट करूंगा या ये इस कैमरे को मैं छोड़ देता हूँ। अभी मैं अदर कैमरा लेता हूँ। मैं ऑलरेडी हमने यहाँ पे एक बना के रखा है ऐसा एक कलेक्शन। देन यहाँ पे अब चलो आओ, हम बाहर में हैं, ओके। इसको अगर आप चलो इसको कैमरे व्यू में ही रखो, चलो यहाँ पे मैं इसको कैमरे व्यू रखता हूँ, मैं लेता हूँ कैमरा नंबर दो। दूसरा कैमरे के लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पे एक कर्व बनाएंगे कि पाथ से कैसे इसको एनिमेशन किया जाएगा पाथ के बेस पे। तो आप शिफ्ट ए प्रेस करो और यहाँ पे आप एक कर्व ले लो, बेजियर कर्व या पाथ कुछ भी ले लो। आपको अगर बेजियर कर्व लेना है तो बेजियर कर्व लो। तो आप इसको एक बार जूम करके देखो तो आपका बेजियर कर्व ऐसे नीचे दिख रहा है यहाँ पे, तो जी प्रेस करके आप ऊपर ले लो। ये हुआ आपका बेजियर कर्व। इसको स्केल कर लो, जितना बड़ा आपको पाथ बनाना है उसके हिसाब से आप इसको एस फोर स्केल करेंगे और बड़ा करेंगे, स्केल करके बिगेस्ट कर लो। देन आप इसको टैब प्रेस करके एडिट मोड में जाओ। अगर आपको लगता है कि और भी इसमें एडिशनल डाल करके इसको ज़्यादा कर्वली बना सकते हैं, इसको कर्विकल तो हम बना सकते हैं, तो दो वर्टेक्स को सिलेक्ट करके राइट क्लिक करके हम इसको सब डिवाइड कर दे और दो तीन डिवीजन डाल दो। और इधर से भी अगर आप सब डिवाइड करना चाहते हो, right click then sub divide, चलो दो एक दो ले लो, सॉरी इधर से नहीं सब डिवीजन है, चलो ठीक है दो ही के साथ था। अब इससे क्या करो, आप आराम से इसको आप मॉडिफिकेशन करो। जैसे कैमरे हमें दिखाना है, जी प्रेस करेंगे और ऐसे इस एंगल से कैमरे आएंगे जस्ट ऊपर से, और ये रोल होता हुआ कैमरा, मान लो कि ये थोड़ा सा स्पेशल आप कर्व बना लो एक जैसा पाथ में आप दिखाना चाहते हो। यहाँ से कैमरा चल के आएगा जस्ट इधर से, और इसका मैं रखता हूँ समथिंग इधर रोटेशन करते हुए आपका कैमरा। देन इसको आप प्रॉपर एक पाथ बना लो कैमरा का, कैसे आपको एनिमेशन करके जाना है। देन इसे और थोड़ा सा ऊपर ले जाओ, जी प्रेस करो, हाइट से आप दिखाना चाहते हो तो this is your choice. Then simply camera एक यहाँ पे चला जाता है आपका। तो कर्व आप जैसा बनाओगे उसी कर्व के बेस के ऊपर आपका कैमरा मूवमेंट होगा, एक एक अलग एक इफेक्ट देगा आपको। जैसे ड्रोन इफेक्ट से हम कोई कैमरा यूज़ करते हैं उस हिसाब से आप इसको रखो पूरी तरह से। आप इसको थोड़ा सा आप इसको बड़ा कर लो, लाइक ऐसे टेंजेंसी रख के स्मूथ कर लो इसका कर्व को। फ्रेंड मेरा दो मेरा वीडियो हमेशा थोड़ा सा लॉन्ग हो जाता है, लेकिन मैं मजबूर हूँ क्योंकि मुझे लगता है कि मैं कोई भी चीज़ बता रहा हूँ तो थोड़ा सा क्लियर करके बताऊँ ताकि आप काम कर सको। मैटर नहीं है कि टाइम ज़्यादा लगता है, मेरा मैटर है मैं समझाना चाहता हूँ आपको क्लियरली। चलो इस तरीके से आपने इसको डन कर लिया। इस टाइप का कोई पाथ है सपोज, और इस पाथ पे हमें एनिमेट करना है कुछ ऐसा।
अब तो जितने तरीके से आप इसको करो जैसे आपकी चॉइस। तो अभी जो लास्ट का जो है ये मैं रखना चाहता हूँ कि ये जी प्रेस करके सीधा यहाँ पे नीचे थोड़ा सा यहाँ पे रहे Camera, जस्ट इसके सामने आ जाए, फेस के सामने। सपोज डिफरेंट भी हो सकता है, बट एक टेक्निक मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ आपको, वो समझिए। तो एक तरीका ये हुआ कि आप इसको यूज करोगे समथिंग ऐसा, ओके। देन अब हम इसको पाथ करते हैं, तो प्रेस करो टैब। इसके बाद हम इसके लिए एक नया Camera लेना चाहेंगे, न्यू Camera ले लो। तो चलो शिफ्ट राइट क्लिक करो, शिफ्ट ए प्रेस करेंगे, देन Camera. तो एक नया Camera आ गया हमारा। ये Camera को आप चाहो तो इसको लोकेशन जीरो जीरो पोजीशन कर दो अभी फ़िलहाल। तो इसका दो तरीका है, Camera ऑलरेडी हमारा सेलेक्टेड है, आप देख सकते हो यहाँ पे, ठीक है। ये हमने सॉरी यहाँ पे हमने Camera सेलेक्ट कर रखा है। इसको आप जीरो जीरो पे रख दो कि अलाइनमेंट रहेगा, चाहे कैसे भी चलेगा। अगर जीरो जीरो पे रख के चलोगे तो बेस्ट आपको अलाइनमेंट करने का आपको चांस मिलेगा यहाँ पे। तो कैमरे को जीरो जीरो पे रखने के लिए आप यहाँ से क्या करोगे, ऑल्ट प्लस जी, तो ये जीरो जीरो पोजीशन पे चला जाता है। लेकिन स्टिल Camera सेलेक्टेड, और यहाँ पे हम इसके इसे ऑफ कर देते हैं, है ना, इसकी ज़रूरत नहीं है। इसका आप की फ्रेम को डिलीट कर दो, राइट क्लिक डिलीट की फ्रेम। एक चीज़ ध्यान रखना पड़ता है जब भी आप किसी भी चीज़ का एनिमेशन करते हैं तो आपका ऑटो की के ऊपर हमेशा ऑटो की के ऊपर आपको फोकस करना पड़ेगा कि आप क्या कर रहे हो और कहाँ पे रखना है ऑन, कहाँ पे ऑफ रखना है, इस पर फोकस रखनी है। तो सिंपल Camera सेलेक्टेड स्टिल हमारा Camera सेलेक्टेड है। देन हम इसका जाते हैं यहाँ पे कंस्ट्रेनिंग डिपार्टमेंट में, लाइक टूल्स में। देन यहाँ पे आपको मिलेगा एक फॉलो पाथ करो, फॉलो पाथ। अब फॉलो पाथ में आपको पूछ रहा है कि फॉलो पाथ किसके साथ करना है, तो ये हमें इस कर्व के ऊपर करना है। तो टारगेट पे क्लिक करो, बेजियर कर्व है, इसको हम लगा दिए इसके साथ। तो आप देखेंगे कहीं ना कहीं आपका यहाँ पे Camera जाके लग गया, इस जगह पे फिट हो गया Camera. लेकिन Camera एक अलग तरीके से दिख रहा है कहीं और, जबकि मेरे को मेरे को चाहिए यहाँ पे Camera का टारगेट हो एक खास, एक एम्प्टी ले लो, चाहे जो हमारा एम्प्टी इसको भी ले सकते हैं। लेकिन प्रॉब्लम क्या हुआ कि ये इसमें हमने एनिमेशन ऑलरेडी कर दिया है। तो चलो आप चाहो तो इसका हेड को भी ले सकते हो, इस हेड को टारगेट कर सकते हो। तो इस हेड को हम कैसे टारगेट करेंगे, तो अगेन हम लोग कैमरे सेलेक्टेड रखेंगे। यहाँ पे जो अभी हमने लगाया है ये है हमारा Camera, है ना, ऑलरेडी सेलेक्टेड है, आप देख सकते हो Camera. फिर Camera सेलेक्टेड एक आप और एक कंस्टेंट लगाओगे इसके ऊपर, जस्ट यहाँ पे इसको आप कर सकते हो ट्रैक टू, है ना, इसको हम लोग करते हैं ट्रैक टू। तो ये ट्रैक किसके साथ करेगा, तो ट्रैक करने के लिए हमने यहाँ पे इसको रखना है कि ये ट्रैक इससे करेगा, हेड को हमेशा हेड को ट्रैक करके रखेगा। ओके, तो टारगेट करो यहाँ ट्रैक टू में, टारगेट क्या होगा तो हमें समझ में नहीं आ रहा, तो मैं इसे आई ड्रॉपर लूँगा और इसको टारगेट कर दूंगा, मतलब ये हेड वाला पार्ट इसको टारगेट करेगा। तो आप देखेंगे कि Camera का जो व्यू हो गया आपका डायरेक्ट ये इसका टारगेट कर दिया उसके हेड से। ओके, अब इसे हमें एनिमेशन करना है कि इसके ऊपर कैसे एनिमेशन करना है। बाद में इस कर्व को हम एडजस्टमेंट भी कर सकते हैं, प्लस इसमें स्पीड कंट्रोल कर सकते हैं, कितना से कितना स्पीड हमें रखना है वो भी हम इसमें डिसाइड कर सकते हैं स्पीड का भी। तो बहुत ही ये, ये ज़्यादा मुझे लगता है कि ये आपका Path Animation करो बेटर रहेगा। तो इसके लिए आपको जाना पड़ेगा, जस्ट आप फॉलो Path पहले आपने सेलेक्ट कर लिया जो आपका कैमरे के ऊपर मिला है, जो हमने ये कंस्ट्रेंट लगाया था, इसमें आप जाके आप फॉलो कर्व करो, देन Animate Path करो एक बार, और एक बार प्ले करके देखो तो आप देखोगे Camera इसके साथ बहुत लंबा Path पे जाके चल के जा रहा है लास्ट। ओके, तो अभी हमारा क्या हुआ यहाँ पे कि जहाँ तक हमारा कर्व है वहाँ तक जा रहा है ये, I think out of curve हो रहा है। तो अब चलो एक बार कैमरे व्यू में जाओ, जो Camera सेलेक्टेड है इसको आप इसको आप एक्टिवेट कर दो, इसको हाईलाइट कर दो, देन ज़ीरो प्रेस करो, देन प्ले करके देखो कि आपका Camera ऐसे इस Path से आराम से जैसा Path है उसके हिसाब से इसको आपको लॉक कर रहा है। तो आपको कितना से कितना एनिमेशन करना है इसको भी आप डिसाइड कर सकते हो, कहाँ तक जाके ये एनिमेशन करेगा। तो हम लोग थोड़ा सा सेटिंग इसका देखेंगे कि Camera आपका जैसे भी है उसको Path को पकड़ के जा रहा है लास्ट लास्ट जितना फ्रेम तक हमने रखा है। ओके, तो ये ये एक तरीका होगा। आई होप कि आप इस तरीके को भी समझ सकते हो कि कैमरे का ये एक अच्छा तरीका हो सकता है। ये हमारा मान लो कि यहाँ पे हमने 100 फ्रेम पे रखा है, 100 फ्रेम पे अगर मैं इसको एनिमेट करके देखता हूँ फिर, फिर से, तो ये Camera आपका ऐसे Path के ऊपर एनिमेशन होगा और एकदम परफेक्टली आपका Camera लेके जा सकते हो स्पीड में समथिंग जो भी है जो आप देख सकते हो इस तरीके से Camera. और एक बात और मैं बताना चाहता हूँ कि आप देखना ध्यान से कि कैमरे का जो बैकग्राउंड है कुछ डिस्प्ले हो रहा है कुछ डिस्प्ले नहीं हो रहा है। इसका रीजन होता है कि जो Camera सेलेक्टेड है उसका प्रॉपर्टी में जाएंगे, एक एंड होता है, एक, एक क्लिप स्टार्ट्स होता है, मतलब ये नियर बाय जो कितना नियर से नियर ऑब्जेक्ट को हम देख सकते हैं और कितना फार ऑब्जेक्ट को देख सकते हैं। फार वाला ये नीचे, तो इसको आप वन जीरो एक्स्ट्रा बढ़ा दो तो आप देखोगे कि पूरा सीन में कोई भी कटआउट नहीं दिखाएगा, आपको कंप्लीट सीन दिखेगा। आप इससे ज़्यादा भी बढ़ा सकते हो समय मिलने पे। तो आप ये, ये एनिमेशन देख रहे हो कि इस तरीके का आप एनिमेशन Camera का कर सकते हो। ओके, और इससे और हम कैसे स्पीड को कंट्रोल कर सकते हैं इसके ऊपर हम देखते हैं।
सबसे पहले हमें ये चीज़ सोचना पड़ेगा कि जैसे हमारा 250 फ्रेम है हमारा फुल, और ये इसका एक एनिमेशन को हमें पकड़ना है। तो चलो अभी आप आ जाओ, इसका कैमरे से बाहर निकल जाता हूँ मैं। इसको अगर मैं व्यू में जाके, अच्छा लॉक Camera नहीं है, चलेगा। तो आप कैमरे से बाहर जाते हो और आपका ये Path है, ओके। तो इस Path पे चल रहा है आपका एनिमेशन समथिंग ऐसा। तो ये Path को सेलेक्ट करो सबसे पहले, देन दिस Path सेलेक्टेड, आप इसके कर्व में जाओगे और यहाँ पे आपको मिलेगा Path Animation. इसको एक्सपेंड करो तो आपको ये बता रहा है कि ये फ्रेम कितना फ्रेम पे हो रहा है, ये 100 फ्रेम पे है, दैट्स वाई ये आपको बहुत स्पीड दिखा रहा है। आप इसको करो 250 फ्रेम मैक्सिमम, ओके। और इसको अगर हम रखते हैं कि 250 फ्रेम तक इंड आपका एनिमेशन होगा इसमें, तो आप 250 तक जा सकते हो। आप देखोगे थोड़ा सा Camera आपका स्लो मोशन में जा रहा है और 250 तक जा कर के Camera आपका रुकेगा, इंड होगा। तो आप इसको कैमरे व्यू में जाओ, यहाँ पे जीरो प्रेस करके देखो, फिर एक बार प्ले करके हम देखते हैं। तो Camera का स्पीड आपका क्या होगा, क्योंकि वो 100 फ्रेम पे ही प्ले हो रहा है, डिफ़ॉल्ट 100 फ्रेम पे था ये, तो हमने ऐसा किया, ओके। तो अब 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 इसका अगला जो हम करने जा रहे हैं कि इस इसका स्पीड को कैसे कंट्रोल किया जाएगा। तो आप कैमरे से बाहर आ जाओ। अब हमें थोड़ा सा बहुत बड़ा सीन बना लिया है, इसलिए आपको आप समझ लो, कंसिडर कर लो कि आपका Camera इसको एस प्रेस करके थोड़ा सा बड़ा कर लो, तो शायद आपको देखने में आसानी होगी। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता वैसे, कैमरे को आप साइज बढ़ा रहे हो सिर्फ, बाकी सब फोकल लेंथ एंड ऑल सब नॉर्मल है। तो ऐसे आप इसको एक बार देख लो कि आप कैमरे को बड़ा भी कर दिए तो कोई दिक्कत नहीं, बस आपको दिख रहा है Camera, ओके। तो वहाँ पे जाके रुकने का, रुक नहीं रहा है बिकॉज कि आपका कंटिन्यू प्ले हो रहा है, दैट्स वाई. तो अगला हमने क्या करना है, इसको सबसे पहले मैं फिर से Path पकड़ूंगा इसके लिए, देन Path सेलेक्टेड, आप चले जाओ यहाँ से, आप Path Animation के अंदर जाओ जहाँ पे आपने ये इस पे जाते हैं, इसके ऑप्शन पे, सॉरी Camera सेलेक्ट करना होगा, सॉरी सेलेक्टेड Camera, क्योंकि Path Animation हमने इसमें लगाया था। यहाँ पे फॉलो Path को छोड़ के इसको आप इसको डिस्कार्ड करो, और ये अभी एनिमेशन नहीं होगा, सॉरी एक बार एनिमेशन की फ्रेम आई थिंक हो गया। एनीवे इसको फिक्स पोजीशन हम करेंगे। फिक्स पोजीशन आप देखोगे कि ये इसके लिए रिस्पॉन्सिबल ये होता है फिक्स पोजीशन के लिए, ये कि ये वन मतलब जीरो से शुरू होता है और ये उस फिक्स पोजीशन के हिसाब से आपका इसका स्पीड डिसाइड करता है। तो अभी देखोगे हमने एनिमेशन फॉलो फिक्स पोजीशन किया तो आप देखोगे कि ये आपका एनिमेशन नहीं हो रहा है, मतलब यहाँ से आप इसको की फ्रेम करना शुरू करो। तो मैं चाहता हूँ कि टू फिफ्टी फ्रेम के अंदर पहले इसका मैं आ, कुछ दूर तक, मतलब मैं चाहता हूँ कि 80 फ्रेम तक ये या 100 फ्रेम तक बहुत अच्छा स्पीड में आए, तो आप इसको रख लो मान लो पॉइंट फाइव, और इसको एनिमेट करते हैं। पहला फ्रेम पे भी जाके आप इसको ज़ीरो कर लो पहले, इसको ज़ीरो, और ये पहला फ्रेम पे पहले मैं एक की डाल देता हूँ, राइट क्लिक करके इंसर्ट की फ्रेम, या अदरवाइज यहाँ से क्लिक करके डायमंड बटन पे भी पॉइंट पे भी जा सकते हो। हंड्रेड फ्रेम तक ये जब चलेगा Camera तो इसका होगा मान लो पॉइंट फोर, मतलब फोर्टी परसेंट ही Camera का एनिमेशन होगा। फिर हम इसको राइट क्लिक करके की फ्रेम करते हैं तो यहाँ से जो एनिमेशन हुआ इसका एक खास स्पीड में एनिमेशन हुआ। अब यहाँ से आप चाहते हैं कि वन एट्टी फ्रेम पे एकदम स्लो हो जाए Camera, मान लो वन सिक्सटी फ्रेम पे, तो आप क्या करो इसको, आ, अब मैं डालता हूँ पॉइंट फाइव और फिर से इंसर्ट की फ्रेम करते हैं, और लास्ट का जो फ्रेम होगा यहाँ पे मैं डाल देता हूँ वन, हंड्रेड परसेंट मतलब वन हुआ, राइट क्लिक की फ्रेम। तो आप देखोगे Camera जो चल रहा है एक खास स्पीड में मिला और फिर यहाँ से इसका स्पीड स्लो हुआ और फिर फास्ट स्पीड हुआ, ज़्यादा सुपर फास्ट हो गया। तो आप चाहो तो चेंज कर सकते हो, जैसे यहाँ पे जो रोकता हूँ मैं, यहाँ से यहाँ तक जाएगा, एक और स्पीड बढ़ेगा Camera का, तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा वन कर दूंगा और इंसर्ट की फ्रेम करेंगे, और फिर यहाँ तक जाता है Camera, तो यहाँ पे मैं एक इंसर्ट की करेंगे एक बार और राइट क्लिक इंसर्ट की, और लास्ट यहाँ तक जब जाएगा तो इसका स्पीड हो जाएगा कम, स्लो, मतलब मान लो पॉइंट थ्री मान के चलो कि पॉइंट थ्री पे लेके आएगा यहाँ से यहाँ तक, और ये यहाँ से स्लो। तो एक बार गल, गल, गलत हो गया, इसका जो हमने लिया था वैल्यू ऐसे नहीं करने का, आप शुरू से ही डिसाइड कर लो जो स्पीड में आपको लाना है। तो चलो यहाँ से यहाँ स्लो स्पीड हुआ, आप चाहो तो इस स्पीड को थोड़ा सा कंट्रोल कर सकते हो कि ये यहाँ से यहाँ तक कंट्रोल होगा स्लो मोशन में, जैसे मान लो इतना तक स्लो मोशन चलेगा और फिर स्पीड में आ जाएगा, फिर से नॉर्मल स्पीड में आ जाएगा जस्ट, ठीक है। तो आप एक बार कैमरे व्यू में जाओ by pressing zero then play, तो आप देखेंगे एक सर्टेन स्पीड में जा रहा है और उसके बाद एक एक बार Camera स्पीड में गया और इसको जूम कर दिया जस्ट इस ऑब्जेक्ट को। तो एक एक तरीका हुआ जो इसमें आप देखोगे बहुत ही स्मूथ एनिमेशन होगा, जो मुझे भी ज़्यादा पसंद है। इसमें थोड़ा सा हॉरर टाइप का कुछ भी हम बनाते हैं तो कैमरे का स्पीड और मोशन बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, प्लस टाइमिंग एनिमेशन का ये इंपॉर्टेंट होता है। चलिए दो तरह का Camera हमने सीखा। अब थर्ड थर्ड चीज़ हम लोग अब देखने जा रहे हैं कि Camera शेकिंग जो ऐसे हॉरर शॉट या सस्पेंस शॉट के लिए हम लोग कैसे जनरेट करते हैं उसे हम देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। एक नया Camera लेकर के मैं शुरू करूंगा इसमें।
तो चलिए Camera एक नया लेते हैं इस कैमरे से निकल के और एक जस्ट क्रिएट न्यू Camera. ये इस कैमरे में ऐसे दिखाना है कि ये Camera एक सर्टेल या चल के जाता है इसके सामने, है ना। तो एक Camera मैं यहाँ जनरेट करता हूँ, शिफ्ट राइट क्लिक, आपका कर्सर आ गया, शिफ्ट ए प्रेस करो, Camera ले लो, जस्ट एक Camera एस प्रेस करके मैं कैमरे को थोड़ा सा साइज बड़ा कर लेता हूँ और इसको जी प्रेस करके उठा लेता हूँ इतना हाइट पे। तो अभी कैमरे के व्यू से हमें देखना है, आर प्रेस करके थोड़ा सा Camera को आप रोटेशन करके, तो आप इस कैमरे को क्या करो, इसको हाईलाइट कर दो। इसे हाईलाइट करने के लिए हमें इस पर क्लिक करना पड़ेगा, तो यह Camera हाईलाइट हो गया, ताकि हम ज़ीरो प्रेस करेंगे तो ये हमारा Camera का मेन व्यू बनता है। देन इसे एक बार एडजस्टमेंट करेंगे यहाँ से, जस्ट आप Camera व्यू को ऑन कर लो, देन आप इसको एडजस्ट कर लो एक बार जैसा भी। अगर आपको रोटेशन पे थोड़ा सा है तो आप इसके डेटा में जाओ, Camera डेटा में, देन आप इसका रोटेशन देखो कौन सा रोटेशन होगा, लाइक वाई होगा, तो वाई रोटेशन में थोड़ा सा आप स्ट्रेट कर लो सीधा, है ना। तो आप देखेंगे कौन कौन सा रोटेशन आपको देना है, तीनों रोटेशन पे आपको वेरिएशन करना है। लेकिन सबसे पहले हमारा Camera यहाँ से ये जूम होगा सीधा, तो पहले एक जूम का एनिमेशन हम कर देते हैं कि पहला फ्रेम पे हमारा Camera यहाँ पे है और जस्ट यहाँ से ये Camera Shake होता जाएगा। और Camera बिल्कुल ऐसा होना चाहिए कि Camera एकदम नीचे कोई इंसान लेके जा रहा है कैमरे को अपना एक खास स्ट्रेंथ दूरी पे इतना से, तो आपको एक अच्छा सा फीलिंग आएगी। और तो अब हमें क्या करना है, यहाँ पे दो चीज़ें करना पड़ेगा हमें। यहाँ इसको स्प्लिट करके एक और आप ये ले लो, स्प्लिट करो यहाँ से एक, और एक को बना लो आप ग्राफ एडिटर, एक टाइमलाइन रहेगा। तो इसे ग्राफ एडिटर बना लिया हमने। और कितना फ्रेम तक हमें करना है वो, वो हमारा डिसाइड होता है यहाँ पे 250 फ्रेम तक हमारा एनिमेशन होगा बस यहाँ पे। और इसको आप जूम कर लो इस टाइप से, आप जूम करके आप देखोगे कि आपका ग्राफ एडिटर यहीं पे बनेगा। आप इसको टी प्रेस करके छोटा कर सकते हो या आप यहाँ पे कम कर लो और ये आपका पैनल रहेगा। तो चलिए समझने के लिए है। और यहाँ पे हमारा 250 फ्रेम पे हमें दिखाना है कि 250 फ्रेम तक हमें लेके जाना है। तो पहला फ्रेम पे स्टिल हम क्या है सेलेक्टेड है कैमरे को, और यहाँ पे मैं करता हूँ वाई एक्सिस को राइट क्लिक इंसर्ट की फ्रेम। ये सॉरी आपको एक चीज़ का ध्यान रखना, तीनों पे मैं नहीं करूँगा वरना अननेसेसरली की ये होता है आपको confusion. Insert single key frame करो, या आप ये डायमंड पे भी क्लिक करोगे तो ये की फ्रेम होता है, यहाँ से आप देख सकते हो, यहाँ से हट सकता है, यहाँ से भी ऑन हो सकता है। तो पहला की फ्रेम हमने लगा दिया और मैं 250 फ्रेम पे जाके मैं लास्ट इसे रखना चाहता हूँ कि ये बढ़ के Camera बिल्कुल आगे, आप इसको और वैल्यू बढ़ा दो कि कैमरे को कितना जूम करना है। एग्जैक्टली कैमरे इतना जूम होता है, मान लो कि यहाँ तक, इस बंदे को देखने तक। तो एक, ए, आपका की फ्रेम एंडिंग की फ्रेम फिर से इस पर लगा दो, तो आपको देखोगे यहाँ पे एक ग्राफ आपको बन गया सीधा। लेकिन एक Camera का एक खास स्पीड रहेगा, या स्टार्टिंग में स्लो फिर फास्ट, देख सकते हो easy in ease out automatic आपका ग्राफ एडिटर पे ले लेता है, जैसा मैंने पहले बताया था। ये देख लो। तो आप इसको चाहो तो लीनियर एक एक स्पीड में लेके जा सकते हो। एक तो खास लीनियर स्पीड के लिए दोनों को सिलेक्ट करेंगे, राइट क्लिक करेंगे, देन इसको हैंडल में जाके इसको वेक्टर कर देंगे। तो आपको देखोगे कि एक एक बार जब Camera स्टार्ट होता है इसका, वहाँ से सिंगल आपका एक ही स्पीड मिलेगा वाई एक्सिस पे, तो आगे की तरफ बढ़ के जा रहा है, नंबर वन। ओके, तो आप यहाँ से थोड़ा सा आप इसको जूम कर लो, इसको चेक ऑफ कर लो, फिर आप जूम कर लो कि पूरा सीन आपका ये है, जो फ्रेम दिखता है यहाँ से आपको प्रॉपर देख पाओगे इसका inside frame. Then this selected, अब आप इसको छोड़ दो अभी, क्योंकि हमारा यहाँ पे काम होता है शुरू। तो अभी मैं जस्ट अभी ग्राफ एडिटर पे हूँ, वाई एक्सिस पे हमने इसको एनिमेशन कर दिया, इसको मैं छोटा करूँगा, थोड़ा सा बढ़ाऊंगा इसका रेंज, और यहाँ से हमारा जो प्रॉपर्टी आती है उसको भी देखना है। अब मुझे करना है तीनों एक्सिस पे एक्स वाई जेड। अब देखो इसको अगर जेड पे करोगे तो इस इस एंगल से थोड़ा सा शेक होगा, तो Camera Shake ऑप्शन भी इसको बोलते हैं। ये थोड़ा सा रोटेशन करेगा वाई वाला को और एक्स वाला को भी ऊपर नीचे करेगा, मतलब तीन एंगल होगा रोटेशन का। और ये तीनों पे राइट क्लिक करके इंसर्ट की फ्रेम डाल दो एक पहला, देन आप आ जाओ ऑब्जेक्ट ट्रांसफॉर्मेशन में। हम देख रहे हैं कि हमारा रोटेशन, इरेगुलर रोटेशन ये सब आ गया है ना। ये वाई एक्सिस तो आपको दिखेगा, आप चाहो तो इसको हाइड करके रखो अभी, यहाँ से हाइड एंड हाइड। मैं ये बेसिक Tutorial में मैंने ये सारा बता चुका हूँ पहले। तो आप यहाँ से जाके क्या करेंगे, ये जैसे एक्स इरेगुलर रोटेशन के ऊपर अगर मैं डालता हूँ, यहाँ पे मॉडिफायर में जाएंगे, यहाँ पे हम नॉइज़ फिल करते हैं, ठीक है। तो एक नॉइज़ फिल करके आप जूम करके देखो तो आप देखेंगे कि ये एक नॉइज़ के रूप में आपका जब ये Camera चलेगा तो ज़्यादा सेकी Camera होगा, बहुत ज़्यादा अल्टीमेट शेक हो रहा है, ठीक है। तो इसका सेक का हम कैसे कंट्रोल करते हैं, प्लस आप फ्रेम रेंज यहाँ पे सेट कर सकते हो कहाँ से कहाँ तक आपको करना है। तो आप देख लो कि अब मान लो वन से लेके 250 तक लेना है, तो आप इसको ऑन कर लो, मतलब स्टार्ट इंड वन कर लो और इंड होगा 250। तो 250 तक ही आपका ये यहाँ से ग्राफ चलेगा, उसके बाद रुक जाएगा ग्राफ, समथिंग यहाँ जाके रुक जाएगा। तो जैसा आपका मर्जी है कितना पे आप रेंज सेट करोगे। देन इसका स्केल वैल्यू होता है कि आप स्केल इसको थोड़ा सा स्केल बढ़ा दो, क्योंकि ये ज़्यादा फ्रिक्वेंटली ये काम कर रहा था, तो आप इसको थोड़ा सा स्केल इतना रखो कि आपको ज़्यादा फ्रिक्वेंटली ना हो, लाइक इतना इतना स्केल रखते हैं कि इतना फ्रिक्वेंटली अगर आपको चाहिए, इसको आप एक बार प्ले करके देखो तो ये फ्रिक्वेंसी देखो ऊपर नीचे ज़्यादा हो रहा है उसको मत देखो, उसको सेट सेट करने के लिए आप थोड़ा सा ऑफसेटिंग भी चलो थोड़ा सा सेट कर सकते हो, इसका ऑफसेट थोड़ा सा मेंटेन। इसका होता है स्ट्रेंथ, स्ट्रेंथ को अगर हम कम रखते हैं, जैसे लगो मान लो कि इसका पॉइंट टू स्ट्रेंथ रखा तो हल्का सा ये सेकी होगा, लेकिन अगर Camera बहुत ज़्यादा स्पीड में जा रहा है तो आप देखोगे सेक कुछ ज़्यादा हो रहा है इस एंगल पे, जैसे कोई लेके जा रहा है तो इसको थोड़ा सा और कम करो, पॉइंट वन करो, नॉर्मली आप इतना रखो। तो बाकी तो ये प्रैक्टिकल है, आप कितना पे रखना चाहते हो आपके ऊपर डिपेंड करता है। ये एक्स का हो गया। अभी हम लोग क्या करेंगे, इसको भी हाइड कर देंगे फिलहाल, और फिर हम लेंगे वाई को। वाई सिलेक्टेड, हमारा वाई पे भी लगा हुआ है ग्रीन कलर के ऊपर, और यहाँ पे इसके ऊपर इंडिविजुअल हम फिर से नॉइज लगा दे देंगे। तो पहले देखेंगे कि जो एक्स वाला जो इरेगुलर रोटेशन पे था हमारा, अभी वाई पे हुआ, तो एक्स वाले पे हमें क्या हुआ, वाई को भी हाइड कर दो और एक्स को अनहाइड करो। तो इसका जो हमने रखा माइनस, तो आप हो सकता है प्लस सेवनटीन हो या माइनस प्लस से मतलब नहीं होता है यहाँ पे, मतलब होता है इसका वैल्यू, चाहे तो ऊपर जाएगा फ्रीक्वेंसी या नीचे की तरफ आएगा, तो दोनों स्थिति में होता है। तो आप देख लो वैल्यू 17.1 और ऑफसेट जो भी है, ऑफसेटिंग को हम सेट कर सकते हैं। तो उसी एंगल से ही आप अब विजुअली देख सकते हो, अदरवाइज तो आप चले जाओ, इसको ऑफ करो, इसको ऑन करो, और इसका भी हम लोग करते हैं प्लस सेवनटीन भी कर सकते हो। तो आप देखोगे कि उसका वार जो होता है करीब करीब उतना मिलेगा जितना आपको रिक्वायर्ड होता है। मान लो कि 17 के लगभग रख लो, देन इसका स्ट्रेंथ को कम करो, पॉइंट वन करो, दैट्स इट. तो आप देखेंगे थोड़ा सा Camera जस्ट ऐसा सेकी हो रहा है, ओके। तो ये सेकी Camera हो गया ये भी। अब इसका भी रेंज आप कर सकते हो, हर एक का रिस्ट्रिक्ट रेंज में जाके आप सेट कर दो, अननेसेसरीली रेंज लेने की जरूरत नहीं है। वन से करना है तो वन से करो, टेन से करना टेन से करो, टू फिफ्टी इंड हो गया, दैट्स इट. ये ये होगा आपका। तो ये ऑफसेटिंग को भी थोड़ा सा आप एडजस्ट कर सकते हो, जैसे फ्रीक्वेंसी मैच नहीं कर रहा है प्रॉपर, तो आप थोड़ा सा फ्रीक्वेंसी का ऑफसेट आप यहाँ पे आप मैनेज कर सकते हो, जैसे इतना मैनेज करके आप जा सकते हो। तो दो एंगल पे आप देखोगे कि सेकिंग शुरू हो गया Camera, जस्ट ऐसा फीलिंग होगा कि Camera कोई लेके जा रहा है, चलते हुए जा रहा है Camera को, वो ऐसे चल के उसके पास जा रहा है। ज़्यादा शेकी हो रहा है, इसको और कम कर सकते हो, जैसे आप यहाँ पे स्ट्रेंथ को और कम कर सकते हो, जैसे पॉइंट जीरो फाइव अगर मैं रखता हूँ स्ट्रेंथ को तो स्ट्रेंथ थोड़ा सा कम होगा। वैसे आप एक्स एक्सिस पे भी थोड़ा सा स्ट्रेंथ कम रखो, एक्स पे जाओ और एक्स को भी रखो पॉइंट जीरो फोर कर दो, है ना। तो आप देखोगे थोड़ा कम स्ट्रेंथ में जाएगा और ज़्यादा नेचुरल लगेगा। दोस्तों मेरा वीडियो बहुत लंबी हो जाती है समझाते समझाते, लेकिन मैं मजबूर हूँ, मैं इसके लिए माफ़ करना। अगर आपको स्किप करके पढ़ना हो तो पढ़ो, अगर इतना समझ में आता है, अदरवाइज़ मैं मेरा शॉर्ट टर्म्स बनाने का मतलब नहीं होता है, मेरा मतलब होता है आपको समझाने का। तो चलो यहाँ वन, वन फ्रेम से मैं करता हूँ, अगर सॉरी वन ही रखो, देन ये एंडिंग होगा 250 फ्रेम, दैट्स इट. और सेम हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसका स्केल बढ़ा देंगे इसका स्केल भी। जस्ट देखो बहुत ज़्यादा लेफ्ट राइट जा रहा था। देन इसका ऑफसेटिंग रखो पॉइंट जीरो टू कर दो, कम कर दो, सॉरी ऑफसेट को रखो करीब थ्री रखो, चलेगा। लेकिन आप इसको ऑफसेट तो आपका ये जो फ्रीक्वेंसी को बताता है, देखो ये फ्रीक्वेंसी को आप कैसे मैनेज करोगे कि ज़्यादा शेकी करना है कम करना है समथिंग, आप इसको थोड़ा सा जो लास्ट का जो होता है उसके लिए मेंटेन करने के लिए ऑफसेटिंग होता है। अदरवाइज आपका स्ट्रेंथ होता है पॉइंट ज़ीरो टू करो अगर इतना, तो नॉर्मली आपको तीनों एंगल पे आपको सेट करते हुए ऐसे Camera जाता है और जितना फ्रेम का आपको रेंडर करना है उसके हिसाब से आप ऐसे Camera सेट कर सकते हो। ओके, तो आज का इतना ही हम इस वीडियो में लाना चाहते थे और ये मेरा पहला वीडियो है 3.0 के ऊपर और मैं इस पे बहुत एक्साइटेड था काम करने के लिए और ये एक्साइटमेंट में मैं थोड़ा सा आपको लेट Tutorial दिया, इसके लिए मैं क्षमा मांगता हूँ। और आगे आप ऐसे ही पढ़ते रहो, कमेंट्स लिखो, अगर आपको अच्छे से नहीं समझ में आ रहा है तो आप इसके ऊपर कमेंट ज़रूर लिखना ताकि मैं इसको और आपको अच्छे से समझा सकूँ। ओके, तो तब तक के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye, take care.